नमस्कार दोस्तों स्वाथ है आपका अपने चैनल परसाला टेक में अली टेक, नो फेक दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं दुनिया में अनेकों भासाएं बोली जाती है लेकिन सारी भासाओं को सीखना मुश्किली नहीं ना मुमकिन है तो आज आपका भाई लेकर आए ऐसा ही एक मज़दार वीडियो जिसकी मदद से आप दुनिया की सारी भासाओं को अपने भासा में कनभड़ करके आसानी से जो उसे पढ़ सकते हैं या समझ सकते हैं दोस्तो मैं बात कर रहा हूं Google Lens की जो आप ही के Android phone में बहुत दिनों से पढ़ा हुआ है लेकिन बहुत सारे लोग नहीं जानते हैं इसका यूज कैसे किया जाता है तो चलिए मैं अपने वीडियो का माध्यम से सिखाता हूं कि Google Lens का यूज करके कैसे आप जो है दुनिया के सारी भासाओं को अपने भासा में कनभड करके इजली समझ सकते हैं उससे पहले दोस्तों अगर आप हमारे वीडियो पनाया है तो वीडियो को लाइक कर देजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कर देजिएगा ताकि हमें और भी अच्छे से वीडियो बनाने का मॉटिवेशन मिलता रहे तो चली वीडियो शुरू करते हैं सबसे पहले अपने मुवाइल अप्लिकेशन को ओपन कर लेना है यहां आपको जो है गूगल को ओपन कर लेना है साइट करने के बाद आपको राइट शाआड में माइक के बाजु में कैमिillary का option दिख रहा होगा को कुछ इस पर किकरने के बाद आपको ुपर में राइटिशाड में तरी डॉट दिख रहा होगा उस पर क्लिक करना है गांे है उस पर क्लिक करने के बाद आपको जो है एड टू होम स्क्रीन का उपशन धिकर आओंगा इस पर ए बाद्वे क आप्सक्राइब डेख सकते है गूगल सैंस हमारे हों मी मैं हो चुका है आप सिम्पली इहां से इसे और ively है अब आप देख सकते हैं इस पर क्लिक करने के बाद ये खुल चुका है आप देख सकते हैं यहां पर जो भी आपके गलेरी में मेडिया है अब डिराने में छिफ फोटो्टोज है यह स्क्रीन सोटrying गरण है जिसे आप अपने लेगविज में करन्वकर करना सकते हैं उसे यहाँ से आपको select कर लेना है select करने के बाद जो है ट्रांसलेट वाले option में जाना है और वहां से जो है या auto detect कर लेगा कि या किस language में लिखा गया है आप देख सकते हैं यह मल्यालम भासा में लिखी गई थी जिसे हमने अपनी भासा हिंदी भासा में कनभर्ट कर लिया है उसी परकार आप जो है इसे अपनी भासा में भी कनभर्ट कर सकते हैं उसके लिए आपको simply हिंदी वाले लोग करते हैं तो चैनिज भासा को सिलेट कर लेना है जैसे अगर आप चैना से बिलोंग करते हैं तो जाएगा उसी तरह आपकी जो भी भसा हैं आप उसे सिलेट कर लेंगे तो यह आपकी भास में ऑट हो जाएगा कि अगर आप इसे पढ़ना नहीं चाहते हैं तो नीशे आपको लिस्टे जिए उपशन दिख रहा होगा आप इसे सुन भी सकते हैं आप इसे किसी को share भी कर सकते हैं अगर आप इसे Google Translator में open करना चाते हैं तो उसमें भी आप इसे open कर सकते हैं आसा करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको समझ में आगया होगा वीडियो अगर आपको समझ में आगया है तो वीडियो को like, share और चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए जय हिन जय भारत